इस फैमिली से हम लोग पहले मिल चुके हैं देखिए हम लोग मॉंटेसरी वन में इस फैमिली से मिले थे जिसमें फादर, मदर और उनके बच्चे थे हैं ना फैमिली, फैमिली मेंस क्या होता है परिवार, very good फादर, मदर and dear children makes a family और ये कैसी फैमिली है इसमें देखिए बस मम्मी, पापा और बच्चे हैं है ना, तो ये है small family हम लोग मिले थे small family से अब चलिए Montessori 2 की बुक में हमारे पास कुछ और family members आ गए हैं दिखिये तो हमारे घर और कौन आ गया हमारे family में आ गए है grandfather ग्रांड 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 फांड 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 ग्रांड दादा जी दादा जी के साथ आई है दादी मां Grandmother, G-R-A-N-D Grand M-O-T-H-E-R Mother Grandmother और इनके साथ आए हैं Uncle, Aunt और उनके दो बच्चे है ना हम लोग पहले पढ़े हुए है Father, Mother और उनके बच्चों से तो मिल चुके हैं, पढ़ चुके हैं अब देखिए जब इस Family में Grandfather, Grandmother, Uncle, Aunt और उनके बच्चे भी आ गए तो ये कैसा बन गया? बहुत बड़ा Family बन गया है ना एक Big Family बन गया तो हम लोग इसे कहेंगे Big Family और Small Family से तो हम लोग पहले मिल चुके हैं तो आज हमें Two Types of Family मिल गया Big Family और Small Family There are Two Types of Family Big Family, Small Family Small Family में मम्मी, पापा और बच्चे होते हैं और Father Family के Head होते हैं और देखे, Big Family में Father, Mother, उनके बच्चों के साथ Grandfather, Grandmother, Uncle, Aunt और उनके बच्चे भी होते हैं और इसमें Family के Head होते हैं Grandfather और ये सबसे Oldest भी होते हैं सबसे बड़े तो आज हम लोग इन Family Members के नाम अपने कॉपी में कुछ Family Members के नाम अपने कॉपी में लिखेंगे और उनको पढ़ने का, याद करने का प्राक्टिस करेंगे तो चलिए आप अपने जीते की कॉपी ले लीजिए नई कॉपी और उसमें सबसे पहले आप डेट लगाएंगे 7th April 2021 आज डेट 7 है, इसलिए यहाँ पे 7 लिखा है और April काउंट करिए कि कितने नंबर पे मिलेगा January, February, March, April 4th नंबर पे है न, 4 नंबर पे मिला तो हम लोग यहाँ लिखेंगे 4 और Year है 2021 तो शॉट में यहाँ लिखेंगे 2121 Heading लगाएंगे The Family F-A-M-I-L-Y Family Family means परिवार सबसे पहले हम लोग लिखेंगे Grandfather है न, क्योंकि Grandfather Family के Head होते हैं और सबसे Oldest Person भी है तो हम लोग सबसे पहले Grandfather लिखेंगे G-R-A-N-D Grand F-A-T-H-E-R Father, Grandfather Grandfather means दादाजी G-R-A-N-D Grand M-O-T-H-E-R Mother, Grandmother दादी मा F-A-T-H-E-R Father means पापा M-O-T-H-E-R Mother means मम्मी S-O-N Son means बेटा D-A-U-G-H-T-E-R Daughter, Daughter means बेटी तो आपको भी सुन्दर से One Time अपने कॉपी में लिखना है और इसको पढ़ने का प्रैक्टिस करना है दादी।